Good morning dear students, how are you? In previous section we studied about the endosperm development कैसे होती है, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा था मोनोकोट और डाइकोट के बारे में, ठीक है, एम्ब्रियो के बारे में। तो बेटा हमने देखा कि जो जाइगोट था, फर्टिलाइजेशन होगी थी, ठीक है, और फर्टिलाइजेशन होने के बाद जो जाइगोट था वो डेवलप कर गया था, जाइगोट माइटोटिक डिवीजन करके डेवलप कर गया था। देखा था आपने इस तरह से सस्पेंसर सेल, बेसल सेल, ठीक है, वो एम्ब्रियो बनाया गया था। एम्ब्रियो अगर मोनोकोट Seed है तो मोनोकोट की तरह डेवलप हो गया था, नहीं डाइकोट की तरह। डाइकोट क्या होता है बेटा? ये डाइकोट है, ठीक है, इसके इस तरह से टू पार्ट्स हो जाएंगे इस तरह से, ठीक है, ये डाइकोट बन गया बेटा, ये जर्मिनेटिंग है, ठीक है। तो एम्ब्रियो डेवलप हो गया मोनोकोट या डाइकोट की तरह, समझ में आ गया, ठीक। अब बात आती है एम्ब्रियो जो है, ठीक है, ये इस तरह से था अंदर की तरफ एम्ब्रियो सैक, ठीक, और इस तरह से मैंने आपको एक ओव्यूल का स्ट्रक्चर पढ़ाया था इस तरह से, ठीक है। तो ये तो क्या कहलाएगा बेटा, एम्ब्रियो सैक, ठीक। इसके अंदर क्या डेवलप हो गया, जाइगोट, फर्टिलाइजेशन कर दी उसने, ठीक। जाइगोट किस में बदल गया, धीरे धीरे एम्ब्रियो में। जैसे ही वो एम्ब्रियो में बदलता है बाहर भी चेंजेस आते हैं, ठीक है, और प्रोटेक्टिव कोट बनते हैं, वो क्या कहलाते हैं बेटा, और एंडोस्पर्म भी बनता है यहाँ पे जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, वो प्रोटेक्टिव कोट क्या कहलाते हैं बेटा, Seed कोट, ठीक है। इसके बाहर ये जर्मिनेट होने से पहले एक आर्ट ऑफ कवरिंग थी, Seed कोट, उसे क्या कहते हैं, टेस्टा, ठीक। तो एक Seed जो है, जो एम्ब्रियो बन गया डाइकोट और मोनोकोट में डेवलप हो गया एम्ब्रियो, और बाहर की तरफ क्या बन गया, ओव्यूल से Seed बन गया, और ओवरी से क्या बन गया, फ्रूट बन गया, ठीक है। तो जो ओव्यूल है, ठीक, जैसे ये देख रहे हैं हम एप्पल का स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ठीक, इसमें ये Seed है, Seed के अंदर क्या प्रेजेंट है, Seed के अंदर एम्ब्रियो प्रेजेंट है, तो एम्ब्रियो, ठीक है। इसके बाद देखो Seed के अंदर क्या क्या होता है, ये जो Seed है इसके अंदर क्या क्या होता है, एम्ब्रियो होता है जिसकी डेवलपमेंट हमने पढ़ी है, ठीक। आप देखो बेटा ये क्या है, Seed है, ठीक है, ये बाहर निकलती हुई दिखाई दे रही है आपको, ये इस तरह से, ये पल्म्यूल है, ठीक है, और ये अंदर की तरफ इस तरह से है, ये रेडिकल है जो रूट डेवलप करेगी, ये स्टेम डेवलप करेगी, समझ में आ गया। और ये क्या है बेटा, डाइकोट है, समझ में आया। तो एक Seed के अंदर ये चीज़ प्रेजेंट है, आपने देख ली, ठीक है। तो Seed, और Seed के अंदर एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो की डेवलपमेंट हमने पढ़ ली, और जो ओव्यूल है वो किस में डेवलप हो जाएगा, Seed में, और ओवरी जो है बेटा वो किस में डेवलप हो जाएगी, फ्रूट में। ओवरी जो है वो किस में डेवलप हो जाएगी, फ्रूट में डेवलप हो जाएगी, ठीक है। ओवरी एनलार्ज करेगी, एंड अंदर की तरफ जाएगा डेवलप हो रहा है, बाहर की तरफ ओवरी अपनी वाल को थिक किए जा रही है। जैसे ही ओवरी अपनी वाल को थिक कर रही है, ठीक है, स्टिग्मा स्टाइल वगैरह सब कुछ जड़ जाएंगे बेटा, सब कुछ जड़ जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। सिर्फ क्या बचेगा? सेपल बचेगी। कई बार हम फ्रूट लेके आते हैं तो पत्तियां सी उगी हुई देखते हैं यूँ, ठीक है, इस तरह से उनके ऊपर टू लीव्स देखते हैं, इस तरह से देखते हैं ना, ठीक है। तो सेपल यूनाइट रह जाती हैं और जो फ्रूट है वो डेवलप हो जाता है, ठीक, समझ में आ गया, ठीक। अब आती है इसकी डिटेल्स। ये देखो बेटा, मैचुरेशन हुआ ओव्यूल का, किस में? Seed में। Seed बन गया, इसका मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की लास्ट स्टेज आ गई, ठीक है। इसे क्या कहते हैं? Fertilised ovule. Seed जो है वो कहाँ बनता है? फ्रूट के इनसाइड। अभी देखा, ये दो तरह का हो सकता है बेटा। अगर उसने एंडोस्पर्म रखा है, ठीक है, बच रहा है तो एल्ब्यूमिनस Seed कहलाएगा, नहीं बच रहा तो नॉन एल्ब्यूमिनस कहलाएगा, ठीक है। फिर बात, बात आती है जो बाहर का सेल, जो हमने ओव्यूल का स्ट्रक्चर पढ़ा था जब बताया था, उसे क्या कहा था बेटा? न्यूसेलस। अगर वो रहता है तो वो Seed की आउटर लेयर बना देता है, जिसे पेरिस्पर्म कहते हैं, पेरिस्टेंस न्यूक्लियस, ठीक है। ओव्यूल किस में बदल गया? Seed में। ओवरी किस में बदल गई? फ्रूट में। और बाहर के जो इंटेग्यूमेंट थे तो वो डेवलप हो गए और क्या बना दिया बेटा? पेरिकार्प, ठीक है। तो फ्रूट भी कितने टाइप के होते हैं? फॉल्स फ्रूट और ट्रू फ्रूट। जो फ्रूट डेवलप करते हैं नॉन कार्पेलरी पार्ट से, ठीक है, ओवरी को छोड़कर किसी भी पार्ट से डेवलप कर जाते हैं, वो फॉल्स फ्रूट कहलाते हैं। और जो सिर्फ ओवरी से डेवलप करता है वो ट्रू फ्रूट कहलाता है। समझ में आया? अगर एम्ब्रियो, अगर एम्ब्रियो, ठीक है, वो इनएक्टिविटी में चला जाए, अनफेवरेबल कंडीशन है, इनएक्टिविटी में चला जाए, जिसे Seed डोरमेंसी कहते हैं बेटा, और अगर उसको फेवरेबल कंडीशन प्रोवाइड कर दी जाए तो ये Seed डोरमेंसी ब्रेक भी हो जाती है, ठीक है, समझ में आ गया। सम फ्रूट, कुछ फ्रूट ऐसे भी हैं जो बिना फर्टिलाइजेशन के भी डेवलप होते हैं, उन्हें किस प्रकार के फ्रूट कहते हैं? पार्थिनोकार्पिक फ्रूट, बिना फर्टिलाइजेशन के ही डेवलप हो जाते हैं डायरेक्ट, जिस जैसे कि बनाना। बनाना के अंदर Seed नहीं होते, क्योंकि कैसा फ्रूट है ये? पार्थिनोकार्पिक फ्रूट है। कैसे डेवलप होता है? विदाउट फर्टिलाइजेशन के। समझ में आया? ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा male part, female part develop हुए थे। हमने पढ़ा इस चैप्टर के अंदर फीमेल गैमिट मेगास्पोरोजेनेसिस से डेवलप हो गया था और मेल गैमिट माइक्रोस्पोरोजेनेसिस से डेवलप हो गया था बेटा, ठीक है। मेगास्पोरोजेनेसिस से एम्ब्रियो सैक बना, ठीक है, इस तरह से हमने देखा अंदर की तरफ एम्ब्रियो सैक बन गया था। ठीक, फिर हमने देखा ये वाल थी, इस तरह से न्यूक्लियस न्यूसेलस डेवलप हो गया था, ये ओवरी, ये पूरी ओवरी कहलाएगी, ठीक है, और ये ओव्यूल कहलाएगा। समझ में आया? ठीक है, तो ये फर्टिलाइज करके अंदर अंदर जायगोट बन गया। ठीक है, इधर की तरफ एंडोस्पर्म डेवलप हो रहा था। ठीक, जायगोट ने क्या किया, फर्टिलाइज ओव्यूल बना दिया, ओव्यूल ने Seed बना दिया, Seed जो है वो राइप हो गया। ठीक है, और वो उधर से जो ओवरी है वो राइप होकर के क्या बना रही थी, फ्रूट, फ्रूट राइप हो गया, और सारी चीज़ें जो है इसके बाहर के वो सारे झड़ जाएंगे, स्टेमन पिस्टिल वगैरह जो भी है सारे झड़ जाएंगे, सिर्फ क्या रह जाएगा बेटा, सेपल रह जाएगी ग्रीन कलर की जो नीचे की तरफ प्रेजेंट होती है। समझ में आया? ठीक है, तो हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा, कैसे फ्रूट बनता है। अब इसकी छोटी मोटी टर्म्स रहती हैं, एपोमिक्सिस, पोलीएम्ब्रियोनी क्या होता है, Seed कितना वाइबल होता है, कितने टाइम तक वाइबल होता है, ठीक है, वो सब पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। Thank you.